तो हमने देख लिया है आदिपुरुष का टीजर और मेरा रिकमेंडेशन ये है कि अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप मत देखिएगा,
क्योंकि इन्होंने तो देख लिया है, मैंने भी मजबूरी में देखा और मुझसे देखा नहीं जा रहा था।
और मैंने देख लिया और उसके बाद मुझे हार्पिक से अपनी आंखें साफ करनी पड़ी। उसके बाद थोड़ा सा इंपैक्ट, थोड़ी सी आंखों में जो चुभन है वो थोड़ी सी कम हो रही है।
मिट्टी के तेल के गरारे करें तब जाके थोड़ा चैन पड़ा है, वरना हमारा तो दिल जल चुका था ये टीजर देख के।
रिपोर्ट्स ऐसी भी आ रही हैं कि कई जगह पर आदिपुरुष का टीजर देखकर लोगों को किडनी में हार्ट अटैक हुआ है। तो भैया हमने आपको पहले से ही बता दिया है, अपनी सेहत का ध्यान रखें।
मोदी जी से मेरी गुजारिश है कि जहां जहां इसका टीजर देखा जा रहा है वहां पर राहत शिविर लगाए जाएं और वहां पर डॉक्टरों का प्रबंध किया जाए। लोग ये टीजर देखते ही बीमार, बहुत बीमार हो रहे हैं।
मोदी जी की बात हो रही है तो केजरीवाल जी की भी करनी पड़ेगी, क्योंकि वो बैलेंस हमें बनाए रखना चाहिए।
क्या बात है।
तो अगर आपने डॉक्टरों की बात करी, मुझे लगता है कि केजरीवाल जी ने आपकी बात सुन ली तो वो वहां पर मोहल्ला क्लिनिक भी खोल सकते हैं।
और अगर हम बात कर रहे हैं मोदी जी की और केजरीवाल जी की भी, then Rahul Gandhi is not that far behind.
नहीं, वो काफी दूर चले गए, वो यात्रा पे हैं, पद यात्रा पे हैं।
अरे तो वो इसीलिए तो भारत जोड़ो यात्रा पे निकले हैं ना, क्योंकि उनको लग रहा है देश का ये टीजर देख के तितर बितर ना हो जाए, उसके इधर उधर ना हो जाए लोग, इसलिए वो कह रहे हैं भाई सारे जमे रहो, जुड़े रहो, अच्छी फिल्में भी आ सकती हैं।
मूविंग ऑन, पॉलिटिक्स से हमें वापस आना चाहिए फिल्मों के ऊपर, इसको हम अपनी घर वापसी कह सकते हैं,
और इस फिल्म के ऊपर जो पॉलिटिक्स हो रही है उसका क्या
उसके बारे में भी बात करेंगे। तो आदिपुरुष का टीजर हमने देख लिया है, यह आदिपुरुष के टीजर का रोस्ट, और इस रोस्ट पर बात करेंगे हम दो दोस्त। और भाई साहब मैं सही बता रहा हूं, मतलब आपका बह जाएगा गोश्त।
कि ये फिल्म में सेंस, मतलब जैसे सेंस आपकी बात की नहीं बन रही वैसे उस टीजर की भी नहीं बन रही। बाकी देखो मेन मुद्दा ये रहेगा, हम यहां पे भस्म कर देंगे, रोस्ट कर देंगे, भून देंगे, तंदूरी बना देंगे।
Tandoori nights, tandoori nights, tandoori nights में भी ज्यादा लॉजिक था आदिपुरुष के टीजर से।
तक ना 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 ओ हुजूर, मूविंग ऑन।
तो चलिए आदिपुरुष के टीजर के बारे में बात करनी है।
<laughs>
पांच घिनौनी गंदी चीजें बताएंगे हम आदिपुरुष टीजर के बारे में। वैसे तो इस टीजर में लाखों कमियां हैं, पर लाखों कमियां अगर हम बताने लगे तो काफी लंबा हो जाएगा वीडियो।
अरे थोड़ा मतलब वेट करो ना, अभी ट्रेलर भी आना बाकी है। टीजर के अंदर ही सारा मसाला हम खराब कर देंगे। ट्रेलर में क्या करेंगे, ट्रेलर रिएक्शन में, और इन्होंने तो पिक्चर भी देखनी है, पिक्चर का रिव्यू भी करना है। क्या होगा इस इंसान का, मैं तो सोच गया।
टीजर टीजर देखने के बाद सुनने में आ रहा है कि 500 करोड़ रुपए में ये फिल्म बनाई गई है। 500 रुपए खर्च करने का मन नहीं कर रहा भाई साहब इस पिक्चर को देखने पे।
भाई साहब करना तो पड़ेगा, रिव्यू कौन कर रहा है यहाँ पे, आप ही तो कर रहे हो।
कंपनी से रिइंबर्स कराएंगे। खैर मूविंग ऑन, अगर हम पांच, हाँ ये भी बात है, कम, हाँ कंपनी, हाँ मतलब आग लगा दो पैसे में, ये जो मुहावरा है ये चरितार्थ होने वाला है अगर आप इस पिक्चर को देखने चले जाओगे।
कंपनी कहेगी इसके तो मैं भी नहीं दे रही, कंपनी मना कर देगी ऐसे ऐसे पैसे तो तुम्हारे वेस्ट कर रहा है, कॉस्ट कटिंग चल रही है यहाँ पे। सर क्या होने वाला है?
चरितार्थ,
ये जो आप आदिपुरुष देख के आए कहीं उसका असर तो नहीं है, क्योंकि उसके अंदर इतने अच्छे वर्ड तो नहीं थे।
Adipurush का मैं क्या बताऊं, पर शुरुआत करूंगा मैं एक आदमी से, उसका नाम है Prabhas.
आपकी दाद देनी पड़ेगी, इतने गंदे teaser के अंदर से आप सिर्फ एक आदमी से शुरुआत कर रहे हो। वैसे इसमें गंदगी अगर आपको ढूंढनी है इस पूरे teaser के अंदर, जहां कहीं भी आप आंख रखोगे, मतलब उंगली रखोगे, आंख डालोगे, वो गंदी है, वो teaser गंदा बना है।
मतलब ये भगवान राम के ऊपर आप फिल्म बना रहे हो, रामायण के ऊपर फिल्म बना रहे हो, इसके ऊपर रामानंद सागर इतने साल पहले, इतने साल पहले आपको एक पूरी एक लकीर खींच चुके हैं जिसको आप कभी भी किसी भी ईयर में उठाकर देख लो वो तब भी बढ़िया लगती है। आप उसके बाद इतने पैसे खर्च करके आपने ये बनाया है।
नहीं, मैं एक चीज बोलता हूं, मैं पता क्या, अगर यहाँ पे गली मोहल्लों में भी रामलीला हो रही होती है ना बाई गॉड, वहां पे इतना, वहां कौन सा बजट होता है, वहां पे करोड़ों में बात नहीं होती है, हजारों में, पांच पांच हजार, छह हजार, दस हजार ऐसे बजट में वहां पे रामलीला हो रही होती है।
हाँ, वहां पर आदमी औरत बन रही है भाई।
उसके बावजूद सारे लोग जो देखने आते हैं वो हाथ जोड़ के बैठ जाते हैं, भगवान राम की एंट्री हो रही है यहाँ पे। इतनी आस्था और इतने अच्छा कन्विक्शन से वो माहौल क्रिएट कर देते हैं। आपने 500 करोड़ रिपोर्टेडली अगर लगाए हैं तो ये क्या लगा दिया यार, आग लगा देते उसके अंदर तो।
हाँ, अब भाई 500 करोड़ में सुनने में,
कितने हमारे कुछ पड़ोसी मुल्कों की जीडीपी है 500 करोड़, और आप कह रहे हो हम इतने में पिक्चर लगा बना रहे हैं और वेस्ट कर रहे हैं, ये क्या है?
भाई 500 करोड़ में सुनने में आया है कि 100-120 करोड़ तो Prabhas ने ले लिए। किस चीज के? पानी में बैठने के लिए। पहला शॉट है पानी के अंदर बैठे हुए हैं भाई।
ओ हो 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 हो
मोहित चौहान डूबा डूबा में जब पानी के अंदर था ना, वो ज्यादा जेन्युइन लग रहा था भाई।
भाई, वो मैं बताता हूँ ना जेन्युइन क्यों नहीं लग रहा था, वो पानी में बैठा हुआ, क्योंकि वो था नहीं पानी में बैठा हुआ, वो सीजी करा हुआ है यार उस आदमी के ऊपर, मतलब वो इतना इतना नकली है
सीजी का मतलब होता है कंप्यूटर ग्राफिक्स। ये बात सीजी करने वालों को भी पता होती तो शायद वो थोड़ा सा बेटर कर पाते।
यार। मतलब सीजी का ना एक सिंपल लॉजिक होता है, सिंपल काम होता है कि जो चीज आपको लग रहा होता है ना दिमाग में फेक होगी, इसको असली बना देते कैसे ना कैसे करके।
हाँ, तो इन्होंने क्या किया, Prabhas जो कि असली आदमी है उसे नकली सा दिखा दिया।
लेकिन आपने, हाँ मतलब जो असली चीज है वो भी नकली बन गई, और जो असली दिखानी थी वो तो नकली थी ही, तो वो तो अच्छा बना ही नहीं। भाई साहब यहाँ पे आप अगर थोड़े दिन पहले जाते हो, एक्सट्रैक्शन रणदीप हुड्डा भी था उसके अंदर और क्रिस हेम्सवर्थ था उसके अंदर, भाई ने अंडर वाटर शॉट दिया है।
हाँ।
saif ali khan, हम उनके बारे में भी बात करेंगे, ऐसे कैसे छोड़ देंगे, उन्होंने भी
करेंगे नहीं, saif ali khan को तो बिल्कुल नहीं छोड़ना भाई, जनता हमें माफ नहीं करेगी फिर।
भाई साहब saif ali khan साहब ने भी अंडर वाटर एक्टिंग कर रखी है, अपना सीन कर रखा है। आप लगाओ कि कितना गंदा फेक, शुरुआत अगर इतनी गंदी हो रही है, आगे teaser कितना गंदा होगा।
हाँ, पर आप सिर्फ अंडर वाटर की बात कर रहे हो, मैं थोड़ा सा ऊपरी सतह पर आना चाहता हूं।
हाँ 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 हाँ,
एक्टिंग, एक्टिंग भाई Prabhas के ये जो चेहरे पर ये जो रिएक्शंस हैं, मतलब राधे श्याम में उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं दिया, समझ में आया क्योंकि भाई ऑडियंस ने भी कोई रिएक्शन नहीं दिया।
ऑडियंस ने भी रिएक्शन नहीं दिया।
यहां पर भी आप किस तरीके के, मतलब भगवान राम कब से इतने गुस्से में, एक ही रिएक्शन, गुस्सा होना, इस तरीके के बाद भाई क्या कर रहे हो यार,
एक बार गुस्सा दोबारा होना।
मतलब म, मजाक हो रहा है।
उन्होंने मजाक कर दिया। देखो मैं क्या बता मैं बताता हूं, Prabhas ने अच्छी एक्टिंग करने की कोशिश करी होगी और अचानक से उनको पता चलता है कि भाई उनके इतने बड़े डोले दिखा दिए, ये बड़ी चेस्ट दिखा दी है, और भाई साहब एक तरफ तीन ऐब है, एक तरफ चार ऐब है, ऐसे करके उन्होंने सीजीआई बना के एब्स बना दिए, ठीक है।
हम्म, हाँ। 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 मतलब कभी सिक्स पैक दिख रहा है, कभी सिक्सटीन पैक दिख रहा है, भाई कोई कंसिस्टेंसी की कोई कोई बात नहीं कर रहा वहां पर।
नहीं, लेकिन दिक्कत क्या है ना, मुझे लग रहा है कि थोड़ा ना सीजीआई जो वो एब्स बना रहे हैं, डोले बना रहे हैं, थोड़ा मुंह पे भी लग गया, तो मेरे को लग रहा है जो रिएक्शन उनके और एक्सप्रेशन उनके ठीक ठाक भी होंगे, वो गंदे कर दिए गए हैं।
हाँ। हाँ मैं तो हाँ, आप कुछ भी कर सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो।
जब आप साइड के ग्राफिक्स गंदे कर सकते हो तो मुंह के ग्राफिक्स क्यों नहीं कर सकते?
कुछ भी करने के नाम पर इन्होंने जो saif ali khan और रावण के साथ किया है भाई साहब, मतलब हाँ, मतलब ये दूसरा पॉइंट हमारा जरूर है, काफी लोगों के लिए पहला पॉइंट है, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि उनको मुगल बना दिया है।
आते हैं दूसरे पॉइंट पे ना
भाई मुगल मतलब मुगल भी इतने गंदे तो नहीं दिखते होंगे, मतलब मेरा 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 मानना ऐसा सा है।
<laughs> यार, मुगल एरा में ऐसे ट्रिमर लेके साइड में से ऐसे, यार मतलब मैंने तो कितनी बार देखा है इस इंसान के यहाँ पे ना, जब भी हेयर कट करा के आते हैं, यहाँ दो लाइनें खिंची होती हैं, हैं ये अपने सेम नाई के पास लेके गए थे saif ali khan को इस पिक्चर के लिए।
हाँ। रावण सुन देख रहा है, मतलब मैं तो उससे जाकर पूछूंगा, अपने वाले जो हेयर ड्रेसर है उससे जाके पूछूंगा, हो सकता है वो उस काल से बैठा हुआ हो वहां पर दुकान लेकर, क्योंकि मतलब रावण इतने बढ़िया तरीके से ट्रिम हेयर है उसके, और फिर एक उसमें गंदी दाढ़ी, मतलब जैसी कोविड के टाइम पर लोगों की दाढ़ियां नहीं बढ़ गई थी, मतलब वैसी वाली।
ओ my God, स्पाइक है भाई साहब। मेरे मेरे को लग मेरे को लग रहा है हेयर वैक्स भी ना सेम यूज कर रहा है सैफ भाई अपने रावण रोल के लिए।
हाँ वो सारे के सारे, हो सकता है ऐड भी हो, रावण कहेगा कि इन बालों को सीधा करने के लिए मैं लगाता हूं सिर्फ सेट वैट, मतलब मतलब वही वाला चलो कुछ ले लिया, गलती से मुंह से निकल गया, एक गलती तो हम कर सकते हैं, इतनी सारी गलतियां देखकर हम अभी तक आ रहे हैं।
ये वाला वैक्स, कौन सा वाला नाम ले रहा था? <laughs> और हम तो 500 करोड़ भी नहीं लगवा रहे कंपनी के।
और तो भाई saif ali khan के बारे में बात हो गई, और बात करनी है।
saif ali khan के बारे में बात कर लेते हैं भाई, हम फिल्म का इतना रेफरेंस ले रहे हैं, बीच में एक बार दिखाते हैं कि उनके ना दस मुंह निकल के आ गए हैं।
हाँ। हाँ, क्योंकि रावण है ना वो।
रावण है, दशानन है, लेकिन भैया वो दस मुंह, एक मुंह असली लग रहा था और उसके आजू बाजू जो लगाए थे ना वो 500 करोड़ के ग्राफिक्स लगाए थे, वो
हाँ। मतलब मणिरत्नम की रावण जो अभिषेक बच्चन के साथ बनी थी वो भी इतनी गंदी नहीं होगी जितना गंदा ये आदमी लग रहा है।
उसके अंदर दस मुंह निकाल के नहीं दिखाए थे ना एनिमेट करके, भाई इतनी गंदी एनिमेशन करी थी वहां।
हाँ ये ये बात तो है। हाँ
तो रावण एक इंटेंस कैरेक्टर दिखाया रावण को ऐसे अभिषेक बच्चन की तरह, उसने खुद ही बोल दिया दस मुंह वाला, बात ही खत्म करो, निकाल दिया।
पर इतना गंदा एनिमेशन क्या इससे पहले कभी देखा है?
देखा है मैंने नागिन का सीजन वन कलर्स पे आता था वो, अरे वो उन लोग ने भी इंप्रूव कर लिया
हाँ पर जज <laughs> पर जजंतरम ममंतरम जैसी फिल्मों में भी, मैं वही मैं कह रहा हूं, उन लोगों ने भी इंप्रूव कर लिया। जजंतरम ममंतरम में भी बढ़िया है, मतलब सीजीआई था ये यहाँ पर।
भाई साहब। शक्तिमान आज तक रियल लगता है, वो ऐसे पप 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 कैसी आवाजें निकाल रहे हो, ऐसे ठक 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 करके, मतलब ऐसे कुछ <laughs> दोनों
हाँ फक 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 ऐसे आवाज आती थी ना यार, ठक ठक <laughs> मतलब जो हम आवाज निकाल रहे हैं और जो आप आवाज निकाल रहे हो उसमें बहुत अंतर थोड़ी है।
वेल पॉइंट ये आता है कि शक्तिमान के ग्राफिक्स भी आज तक ऐसे रियलिस्टिक लग रहे होते हैं, हालांकि है नहीं, फिर भी इस मूवी को जब मैं सामने रखता हूं तो शक्तिमान के भी रियलिस्टिक लगते हैं।
हाँ। हाँ। पर मैं एक बात कहना चाहता हूं कि saif ali khan की इसमें कोई गलती नहीं है। saif ali khan को थोड़ी पता था कि उनको कितना गंदा तरीके से दिखाया जा रहा है।
हाँ, उनके तो बैंक में पैसा पहुंच गया, बात खत्म करो।
बात खत्म गई। पर जिस आदमी ने गंदा दिखाया उसके बाद बारे में बात कर ले। नंबर थ्री, Om Raut के बारे में मुझे कुछ कहना है।
Om Raut,
ओम राउत के बारे में मुझे यह कहना है कि इन्होंने तानाजी बनाई थी, पर फिर इन्होंने ये ताने खाने वाली फिल्म क्यों बना ली?
हम्म यार मेरे को तो लग रहा है ये ताने ताने करके, मतलब इन्होंने जो क्या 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 बोलते हैं, ताना बाना बिखेर दिया, मतलब और कुछ अच्छा वर्ड लेके आओ ना यार।
जो हाँ। तितर बितर कर दिया।
तितर बितर तो पूरी ऑडियंस हो रही है, लेकिन बात यह है कि उन्होंने फिल्म का जो मतलब इतना कैलिबर था यार इस चीज के अंदर, आप रामायण के साथ कैसे गलत हो सकते हो, मुझे बस इतना बता दो। राम
भाई मैं बताता हूं इन्होंने क्या किया। इन्होंने ना अपने तानाजी के ही सेट के जो सारे के सारे कॉस्ट्यूम वॉस्ट्यूम थी ना वो वापस नहीं किए।
हाँ आ
वो जो जिसको वापस करने थे उसने कहा कि मैं नहीं लूंगा अब वापस, इसमें तो मतलब आ, <laughs> मतलब थोड़ा सा हो सकता है कि मतलब वो आप समझ रहे हो ना, मतलब कि कुछ कुछ हो सकता है उसमें, मतलब पसीना वसीने की, हाँ तो पसीना वसीने की स्मेल वगैरह की वजह से उन्होंने कहा कि भाई मैं कॉस्ट्यूम वापस तो लूंगा नहीं।
एम्ब्रॉयडरी निकल गई। हाँ, इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपता।
तो उन्होंने कहा आप क्या करूं, बोले कि अगली पिक्चर में जो मेरे कैरेक्टर्स हैं उनको चिपका देता हूं। तो क्या हुआ,
अरे लेकिन वो तो राम सीता रावण हनुमान है, उनका क्या?
अरे उस उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने वैसे उन्होंने बहुत बढ़िया, उन्होंने इतना बढ़िया कमेंट दिया है। उन्होंने कहा है कि ये फिल्म के जो क्रिटिसिज्म हो रहा है ना वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये फिल्म यूट्यूब पर डालने के लिए, ये टीजर यूट्यूब पर डालने के लिए था ही नहीं, लोग फोन में देख रहे हैं इसलिए बुरा लग रहा है। भाई सत्तर एम एम की स्क्रीन पर देखूंगा पागल हो जाऊंगा भाई इस पिक्चर को देखकर,
हाँ भाई, छोटी स्क्रीन पे इतना गंदा लग रहा, बड़ी स्क्रीन पे कितना गंदा लगेगा, इतना सारा बड़ा बड़ा गंदा।
कितना गंदा लगेगा। नहीं और ये हाँ।
नहीं, अगर ये लॉजिक है, अगर 3D के लिए और हर चीज के लिए ये लॉजिक है, हॉलीवुड का तो पिक्चर है अपनी टीवी पे दिखाना बंद कर देना चाहिए।
हम्म हम्म नहीं नहीं उन
मैं कह रहा हूं ब्रह्मास्त्र का हमने टीजर देखा, ठीक है, फिल्म बकवास थी, फिल्म फिल्म में सब कुछ बकवास था, लेकिन वीएफएक्स की हमने तारीफ करी।
हाँ हाँ भाई वीएफएक्स तो बहुत बढ़िया था।
भाई सबसे पहले तो हमने वो भी फोन पे देखा ना, अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे देखा, टीवी की स्क्रीन पे देखा, वहां जब अच्छा लग रहा था तो फिर
हाँ नहीं और ये वीएफएक्स को अगर आप सिर्फ और सिर्फ फोन से और इससे कंपेयर करने लगो तो ओम राउत जी काम हो गया।
वो भी तो 3D थी ना।
मतलब मुझे, मैं आपको सही बता रहा हूँ, ये जो टीजर पर आपको जो रिएक्शन मिल रहा है ना, आप एक काम करो इसको ना यूं कर दो, जैसे वो नहीं होता था गेम खेलते वक्त यूं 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 कर देते थे, कुछ और बना लो इससे। मैं सही बता रहा हूँ, इसको इसको रिलीज मत करना। मतलब बड़ा, बड़ा अगर आपने इसी फॉर्म में इसको रिलीज कर दिया, समझ में नहीं आ रहा भाई साहब कि कई लोगों को डिप्रेशन ना हो जाए।
भाई साहब आपके, आप ये कह रहे हो ना कि 3D phone में नहीं दिखता, बड़ी स्क्रीन पे दिखेगा, ऐसा तो है नहीं कि आपका गोरिल्ला अचानक से गॉडजिला बन जाएगा।
अरे यार गोरिल्ले से याद आया पॉइंट नंबर चार, घटिया, बेहद घटिया, बेहद बेहद घटिया।
मतलब <laughs> कैसी बात। ओए होए होए होए,
बेहद घटिया का और सुपरलेटिव क्या होता है वो बताओ, मैं इनके कंप्यूटर ग्राफिक्स के लिए वो कहना चाहता हूं।
आदि पुरुष का टीजर।
ओह, आदि पुरुष के टीजर में अगर आप वानरों को देखोगे, वानर सेना को देखोगे तो आपको लगेगा कि वानर सेना चिंपैंजी कैसे बन गई।
अरे यार उसमें कितना देखोगे आप, ये बस बता दो कि आप जब देखने पे आते हो कि कितने गंदे ग्राफिक्स है, लोग कह रहे हैं टेम्पल रन जो गेम आती थी, जब नया नया ताजा ताजा एंड्रॉइड लॉन्च हुआ था, उसके अंदर जो गेम आई थी उसके ग्राफिक्स और इस पिक्चर के ग्राफिक्स सेम लग रहे हैं।
हाँ। भाई, पुष्पक विमान का क्या बना दिया, पुष्प भाई क्या कर रहे हो आप, मतलब पुष्पक विमान मतलब मतलब, मतलब कुछ भी चील का हुआ सा कुछ भी, और ऊपर ना बिच्छू गैंग की तरह लोग उड़ रहे हैं।
भाई पता नहीं ऐसे उड़ रहे हैं यार वो,
मतलब एक, एक सीन ऐसा भी है कि ऐसे आपको लगेगा काफी सारे बिच्छू उड़ रहे हैं, मतलब मैं ये कह रहा था।
क्या किसकी तरह उड़ रहे हैं? अच्छा ऐसे आ रहे हो।
हाँ तो मतलब इतने गंदे कंप्यूटर ग्राफिक्स हैं कि जितनी बुराई करी जाए उतनी कम है। चार हो गई, पांचवी बड़ी कमी इस फिल्म में के टीजर में, मतलब अभी तो टीजर ही आया है, सोचो ट्रेलर और फिल्म आ जाएगा, मुझे लगता है तीन घंटे का तो रोस्ट वीडियो बन जाएगा उस पर।
हम्म हम्म हाँ यार देखो, पांचवें पॉइंट की हम जो बात कर रहे हैं ना, उसके ऊपर एक्चुअली बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं।
बहुत सारे लोग हैं।
इस फिल्म का अभी जो टीजर आया है उसकी लेजिटिमेसी कितनी है, फैक्चुअली कितना करेक्ट दिख रहा है, फैक्चुअली मतलब जो कॉमन शेयर्ड नॉलेज है उसके हिसाब से, क्या पौराणिक काल के हिसाब से उनके कपड़े, उनके जूते, उनके एक्सप्रेशन सब कुछ ठीक ठाक थे या नहीं थे?
हाँ। हाँ और कास्टिंग की भी बात करना चाहूंगा, तुम्हें पता है कि इसमें लक्ष्मण कौन बना है?
सोनू के टीटू की स्वीटी वाला टीटू, टीटू भैया रॉक्स।
टीटू भाई, टीटू भैया को आपने लक्ष्मण बना रखा है इसमें, और एक हनुमान जी चल रहे हैं। मतलब हनुमान, मतलब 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 हनुमान जी का मेकअप, भाई हनुमान जी ऊपर से आकर मतलब अपनी गदा लेकर ना मतलब तोड़ देंगे भाई तुम्हें।
ओए मेकअप, मेकअप हनुमान जी का मेकअप। लोग, मैं तो कह रहा हूं हनुमान जी तो ये देखो भगवान जी वाली बात हो गई, उनको क्या हमने परेशान करना है। मैं कहता हूं दारा सिंह साहब अगर आप वापस आ जाओ, और मैं कह रहा हूं दारा सिंह साहब के जो बेटे हैं अभी यहाँ पे विंदु दारा सिंह साहब, सर आप ही कुछ इलाज करो ना, मतलब ये, ये आप ये लेगेसी है दारा सिंह साहब की भी, ये ये ऐसे कैसे हनुमान जी बन रहे हैं जो मतलब यार अगर रामलीला हमारे गली मोहल्ले भी हो रही होती है ना, हनुमान जी कोई बनता है तो वहां पे मुंह में ना कॉटन फंसा देते हैं कि ऐसे थोड़ा सा वानर वाला टाइप का फेस बन जाता है, लेकिन यहां पर तो वो भी नहीं करा यार बंदा।
हाँ बिंदु दारा सिंह, मतलब मतलब ये, ये, ये हाँ भाई बच्चों,
एक सीन में वो बंदा जो जो हनुमान का कैरेक्टर, हनुमान जी का कैरेक्टर प्ले कर रहा है, वो एक जगह तो हवा मुंह में भर के कर रहा है, और अगले में तो वो जहमत भी नहीं करी, अगले में तो बिल्कुल स्ट्रेट फेस है, स्ट्रेट फेस है, बात ही खत्म करो।
हाँ यूं करके म, मतलब भाई सो उसने उसने वो कर लिया। सो सोसाइटी में बच्चों का मेकअप बेटर हो रहा है भाई। ये रामलीला के टाइम पर आप क्या कर रहे हो, आपने क्या बनाया है?
भाई साहब हनुमान जी के अगर सारे गेटअप लेके आने लग गए ना, और फैंसी ड्रेस कंपटीशन होता है उसके अंदर भी, ये आदमी लास्ट आएगा जो इसमें बना है।
हाँ मैं तो कह रहा हूं कि गधा उठाने का टाइम आ गया है और इनकी गधा तोड़ देनी चाहिए।
क्या तोड़ दी नीचे
<laughs> मतलब मैं ये कह रहा हूं कि गधा उठाने का टाइम आ गया है और मुझे लगता है कि इनके लॉजिक्स को तोड़ देना चाहिए।
इनके लॉजिक्स को अभी तोड़ेंगे ये खुद, क्योंकि ये अभी डायरेक्टर जब खुद एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ना कि भैया हमसे कुछ गलत हुआ है या हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं, और अगर वो इसको जस्टिफाई कर रहे हैं, देखो वैसे जस्टिफिकेशन के अलावा वो बंदा को और कुछ कर नहीं सकता है, लेकिन
हम्म। हाँ नहीं एक डिलीट कर सकता है, वो गलती से डिलीट हो गई,
वो नहीं गलती <laughs> वो गलती से 500 करोड़ खर्च हो गए। नहीं मतलब एक ये भी है ना कि आप ये बोलते हो कि हमने ये बना दी है, ठीक है, उसके बाद आप ये बोलते हो कि हमारे ये तो हमने तो बिल्कुल ठीक ठीक करा है, लेदर के अगर बूट्स बनाए तो कौन सी गलती कर दी, लेदर की अगर जैकेट्स बना दी तो कौन सी गलती कर दी।
खर्च हो गए। हाँ भाई ये क्रिएटिव फ्रीडम नहीं कहते इसे, इसे नहीं, आप इसे क्रिएटिव, हाँ वो लेकर छित्तर बजाने चाहिए इनके, मैं खड़ा हो खड़ा हो,
भाई खड़ाऊ का नाम सुना है कभी? खड़ाऊ वो लकड़ी से बनती है, वही कहते हैं कि पुराने जमाने में वही पहनते थे। और
और वो लकड़ी से बनती है और आपको ये लकड़ी उठाने की नहीं चाहिए थी, मुझे ऐसा भी लगता है। पड़ी हुई लकड़ी नहीं लेनी चाहिए,
मतलब यार देखो यार ये बहुत कुछ अजीब सा हो गया। इतने आपके मतलब मैं कह रहा हूँ सारी फिल्मों के बॉयकॉट के कॉल बनते थे, आपका तो बैन का कॉल बन रहा है।
मतलब समझ में नहीं आ रहा हमें तो, खैर समझ में नहीं आ रहा।
<laughs>
दर्शकों क्या आपको समझ में आ रहा है और आपको कैसा लगा आदि पुरुष का टीजर? हमें तो बताने की जरूरत अब शायद है नहीं कि हमें आदि पुरुष का टीजर कैसा लगा। अगर वो बहुत ही घटिया, मतलब इतना घटिया टीजर, मतलब मैं मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि मेरे पास शब्द खत्म हो गए।
बहुत ही बकवास।
वैसे तो मेरे पास होते नहीं, पर आपके जो शब्द हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो। ये था हमारा आदि पुरुष टीजर का रोस्ट। रोस्ट वीडियोस लेकर हम और भी आते रहेंगे। आपको हमारा ये रोस्ट वीडियो कैसा लगा ये भी आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो। बाकी uncut को आप हर जगह फॉलो करते रहिए, क्योंकि आदि पुरुष जैसा गंदा कॉन्टेंट वहां नहीं मिलता, वहां पर
और अभी उसका ट्रेलर भी आने वाला है, तो भैया हम भी तो तैयार रहेंगे ना, जैसे ही आपका हमें लगेगा कि भैया लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हम भी तुरंत से पहले लेकर वीडियो पहुंच जाएंगे। और अगर वो गंदी हुई तो हम फिर से उसे गंदा बोलेंगे। बाय चांस अगर उन्होंने कुछ अच्छा एडिट करवा दिया तो उसकी तारीफ भी करेंगे, हेटर नहीं है हम।
भी करेंगे। हाँ, कमेंट में रहेगा हमें आपका इंतजार। आप हमको लगातार देखते रहिए, बार बार आप देख रहे हैं uncut.
Uncut.